गीता अठारा के श्लोक नंबर 62 में भगवान स्वयम कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेश्वर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांती वशास्वत इस्थान अर्थात सतलोक को प्राप्थ होगा वो परमेश्वर कौन है कहा है कैसा है जानने के लिए कृप्या अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज के अमरित वचन क्ःथ कि अवच हाओ दो कि अवच है कारृ बदर क्थ़ वाइबत वंप साकट चारों बेद हैं ये साकट ज्वादस पंथ ये बारा पंथ भी साकट हैं कौन से जैसे कबीर सागर मा आपने जेख्या बारा पंथ एक वो नारा नदास का वो चूडा मनी जी का पंथ जगू पंथ ये बारा पंथ है ये इनकंप्लीट डॉलिज है ये भी साकट है यानि पूर्ण मोक्स नहीं है और ना दुसरे की मानने अपनी बात पार डिग रहते हैं जो उन्होंने लोग वेद गरहन कर रख्या है पर्थम तो दस नाम हैं ये सन्यासी बगवान है और दारू बकरे खात हैं निस्वा सरसुरा पाने ये पहले ये सन्यासी बगवान बने फ्रेंकत ये भी साकट हैं सराब नहीं है छोड़ा नहीं मास की इन गटार जिनों का बैरो मांगा है बैरो का चुड़ा जे बकरार एक बोतल है और चुड़ाने वाड़ा चुड़ा चुड़ा जा वो पाच्छा पकाओ और खाओ गुटी लाओं ऐसे करम अपने बिगाड़े हैं और उस साथ में ये जुमानों के चार संपर्दा देख ले ये बाउन दुवारें जाए भांगतमा खुखात हैं ये पत्थर कंठ लगाए ये संतों के पंथ हैं जो टुकडे पानी चाहें जिन ये पंथ लाई या वे तो अगम अगा अथा है गुरू गलतियों होता है नानक जेहे पंथ फिट जन नेति संत की जो सक्ट सिस्करंथ अब गुरू गलत न्यू होगे जैसे नानक साहिब ने कितना पुवित्र अलग से बगवान की विधी का मारिग चलाया था अब इसमें आगए चलके ये क्या करन लगे सराब की इनका टालना मास की इनका कोई बादा नहीं रही और सभी सिख बना दिये तो को सराब पियो भी सिख मास खावो भी सिख अरज सिख का काम सराब मास तुमा को पीना होता है जो इन वस्तों के निकट भी नहीं जा वो सिख है तो यहां क्या बताते हैं गुरू गलतियों होते हैं अब नानक जी के पंथ में तो ऐसी बुराइया पढ़ेगी गर करगी तो उस महापुरुस को भी इस बात की लानत लगती है कि ऐसे महापिरुस के पंथ मैं ऐसे गर्पोड़े बुराई आगी क्यों आगी क्यों कि साकेथ सेजे बना शक बन गए क्योंकि जो सराभिएं मोविश्क माज खाव हो भीश्क और सारे शक्त बीज़ नहीं ये धार्मिक विक्ति नहीं होते जो माज सराभ तमाखों का परियोक रहें चै कोई भी करता हिंदू करते मुसल्मार सिक्क रोचे इसाई पंड़ साकट कौन विदी इसका निरना दे वा तेरा मी जीमत फरह है तो कंठी मतले पंड़ साकट कौन विदी इसका निरना दे सुत्यक संचाखात है जिनके मौन डेखे गाल वजाए क्या हुआ तुलसी डाल जरोर गुल्ले भगती भगवन्त की ये पत्थर तैंसिर फोड द्वादस तिलक बनाए कर ये नाचे घर गर बार कनक जिने उकाइडिया वे सत्रह दास चमार निंदा नहीं निराठे है सत्गुर साहीदार वतन हमारा मानियो ये चारों वेद विचार इन चारों वेदों को पुनर विचार करो हमारी बात पर विचार करो हमारी बात को मानो हम क्या कह रहे हैं हम निंदा नहीं कर रहे हैं गरीबदा साहिब जी कह रहे हैं तुम इन वेदों को पुनर विचार करो फिर देखो तुम गल्द ग्यान ग्रहन की हुए राज द्वारे जाये कर ये बाचें गुरुड प्रेत साहिब का सुम्ण नहीं ये छुटेंगे किसे तुम पारायन करते फिर ये गरगर गरबार गमार और जीव मुक्ती क्यों होएंगे है आप नहीं दीदार कथनी के सूरे घैने ये कथें अटंबर ग्यान अर्जम के दुआ रह जावेंगे ये सब्द हमारा मान अब ये वक्ता तो कहते हैं बिना गिनती के सूर वीर बड़े परसिद वक्ता कथनी के सूरे घैने ये कथें अटंबर ग्यान और कहते हैं ये काल के दुआ यम के लोक मजावेंगे तुम बचन हमारा मान कथनी के सूरे घैने ये कथें अटंबर ग्यान नाहीं परक परेम की सो कथनी पाहन जान कत्नी के सूरे गहने ये गर्मे कहते ग्यान और बाहर जवाब आवे नहीं फिर लीद करें मैदान अब जैसे एक सर्वानंद नाम का एक बहुत बड़ा विद्वान पाक रहा था उसकी मात ब्रहमन था वो उसकी माताजी सारदा रानी थी वो बहुत नेक आत्मा थी लेकन किसी प्रहर्वत के करम वस वो बहुत प्रेसान थी सारे री कष्ट था मानसिक प्रेसानी रहती थी तो प्रमेश्वर कबीर जी के सरनमत जाते ही उसका सब कष्ट निवारण हो गया था और उससे पहले उसने सब विद्वानों तेरे प्राहरब्द का करम है सारदातन भोगना ही पड़ेगा श्री राम ने भोगा क्योंकि नारद ने सराप जिया था श्री विश्री जी को राम चंदर रूप में पर गट वे एक जीवन पूरा दुख पाई श्री राम ने बाली को मारा था सुग्रिव के भाई को उसका बदला भी श्री कर्शन बन कर दिया वो सुग्रिव वाला भाई बाली तो बना सिकारी श्री कर्शन जी के पैर में विसाक्च तीर मार के उसका उनका बदला लिया तो इसलिए प्राहरद में किया हुआ करम तो भोगना ही पड़ेगा तो प्रमेश्वर कबीर जी की करपा से उनके आशिरवाद मातर से उसका सारा रोग कट गया फिर उसने नाम लिया बक्ती प्राहरम की फिर अपने पूतर की उसके पूतर को क्या भी मान हो गया कि मैंने पूरे सभी विद्वानों को ब्रहमनों को प्राजित कर दिया विशास्त्रार्थ में और उसने सोचा कि मैं अपना नाम सर्वजीत रखवा हूँ अपनी माता से तो सर्वानंद ने अपनी माता सारदा जी से कहा कि मा मेरा नाम सर्वजीत रखदो मा ने कहा बेटा सर्वानन्द कुछ सा बुरा नाम है ये बहुत अच्छा नाम है कारण क्या है तो सर्वानन्द ने कहा कि माताजी मैंने सभी विद्वानों को सास्त्रार्थ में प्राजित कर दिया और मैं चाहता हूँ कि मेरे नाम से ही विद्म हो जाओ कि यह है वा सर्वाजीत जिसने सब विद्वानों को पराजीत कर दिया उसकी मा ओली भाई एक विद्वान को और पराजीत कर दे फिर अपने पुत्र का नाम सर्वाजीत रख दोंगी यदि उस विद्वान को पराजित नहीं करेगा तो तिरी माँ तिरा नाम पराजित नहीं रखाए अब वो कहने लगा माँ बताओ कौन है विद्वान कि कबीर परमेश्वर वो कहने लगा कौन कबीर वो कबीर वो जुलाहा कबीर अब हाँ बेटा वो बगवान कभीर बोल को कहने लगा माता हूँ तो अनपड़ है सिक्सी तो वो क्या जाने बेज सास्त्रों के बारे में अभी गया रभी आया अब सर्वानन्द प्रमात्मा के पास पहुंचा उस जुलहा कलोनी में सर्वानन्द गया वो क्या करता था एक बैल के उपर गजे की तरह बोरा रखके है और उसमें चारों वेद अठारा पुरान उपनेस्त बागवत और गीतार सारे लख्या करता कि कोई सास्तरात बात करें उसी से में कड़ के दिखा जेक देखिए लिखा इस प्रष्ट पे उसको कंठस्त याद थे वेद में ऐसा लिखा वो साथ रखता था वो पहुँचा वहाँ पर कहा अब सो रट मैं बताओंगा क्योंकि इस से में थोड़ा रह रहा अब सर्वानंद कबीर जी की जहुपड़ी पर पहुँच गया एक कमाली नाम की लड़की जो मुर्दा जीवित की थी सेग तकी की लड़की थी कबर में दबारा की थी वो जीवित की थी तो परमात्मा के साथ रपनी बेटी रूप में रही थी वो परमात्मा कबीर जी के साथ वो लड़की आगे मिली उस लड़की से कहा के बेटी तू पानी जा लड़की अंदर से पानी भरके लाई एक लोटा और कहा मेरे इस पातर में डाल दे सरवानंद के पास एक लोटा था और वो लबालब बरवालिया कती उपर तक उस में एक बूंद पानी पड़े वो भी बाहर जावे और कहा बेटी इस लोटे का पानी गिरना नहीं चाहिए और कबीर जी को दे दे जो इसका उतर दे मुझे बताना तो वो कमाली धीरे धीरे उस लोटे को भरे वे पानी को लेकर गई कहन गी पिता जी ये लो सरवानंद वो बाहर पंड़ जी खड़ा न उसने ये कहा कि मेरा उतर लाना परमात्मा कबीर जी ने एक बड़ी सुई लोहे की आची मोटी सुई लंबी होती थी वह पांचे इंच की वह उठा गया उस लोटे में गेर दी और वह सुई लोटे के तली में जाकर बैठगी और पानी बार निकल गया जितनी कैपस्टी थी सुई की वह लड़की को कहा जा बेटी देया सरवानंद ने दे दिया उसका उतर पंड़जी ने पूछा कि क्या उतर दिया मेरा कबीर जी ने लड़की ने कहा पिता जी ने इसके अंदर एक सुई डाली है कोई उतर नहीं दिया कहा यह इसका उतर ही है फिर वो अंदर आकर कहने लगा के कबीर जी आपने मेरे परसन का क्या उतर दिया परमेश्वर ने कहा परसन बताओ पंड़जी अब सर्वानद ने कहा कि मैंने सभी विद्वानों को पराजित कर दिया सास्टरार्थ में और मैंने अपनी माता सारदा जी से अपना नाम सर्वजीत रखवाना था उन्होंने सरत रख जी कि मैं आपको सास्टरार्थ में पराजित करके करके आपसे लिखित रूप में लेकर जाओंगा तो वो मेरा नाम चेंज करेंगी नहीं तो नहीं करेंगी तो मैं आपसे सास तराज कर जाया हूँ और मेरा ये परसंद था कि ये लोट मैं ग्यान से ऐसे प्रीपुरून हो जैसे ये लोटा कति लबा लब रहा जल का इसमें और जल डाला जाएगा वो भार जाएगा इसमें समाएगा ने यानि मैं इतना ग्यान युक्त हूँ मेरे साथ चर्चा करना भी तरह विरत होगा तिरी बात का असर बेरे नहीं होगा प्रमात्मा बोले ही मेरा उत्र सुन ले मेरा ग्यान ऐसा ग्यान है जैसे मैंने ये सुई डाली तेरे लोटे में या सुई तेरे लोटे के तली में जाका बैठ की तरह पाणी बार निकल गया मेरा वो ग्यान है तेरे हर्द्यम जाकर बैठ जागा और तेरा यु थोथा पाणी सारा बार निकल जागा और ग्यानसब ग्यान डी कबीर ग्यानसब ग्यान जैसे गोड़ा तूब का यूग करता चला है मैदा सर्वानंद कहने लगा अच्छा तो करो परशन परमात्मान ने कहा कौन बिर्मा का पिता है कौन विष्णों की मा और संकर का दादा कौन है सर्वानन दे बता अब क्या बताते है कथनी के सूरे गहने ये कहते अटंबर ग्यान और बाहर जबाब आवे नहीं फिर लीद करें मैदान अब लीद कर गया हो सर्वानन चोड़ा वे अटे था वहाँ लीद कर गया मैदान मे और गदान को बोदे है गड़े गोड़े बदा दे ना उनका कमपीटीशन में और बाना करके लीद करन लागे जाए अगरा आगे ना चालश वे सर्वानन यानि ये सारे विद्वान नो लीद कर गए मालक के पर्मातमा से नहीं टकराओ थी तान अंडीपा के अंड़े थे जो बराबर में चाल जो सपीड खेंची तो कर गया लीद आई नोकुरा बर्मा विश्वर सर्वेश्वर महिस्वर्ण का कोई पता नहीं कोई माता नहीं ये फिर प्रमात्वाने कहा देवी बागवत निकाल तीसरा सकंद उसमा पड़ा उसमा के पाया मान्या फिर भी नहीं क्योंकि सारे गर्द संस्क्रत में थे संस्क्रत पड़के औरो कमें लाग गया वानुटा टा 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 गुनुझ जोर तक बोलता रहा अब जो वहाँ दर्सक थे वो जुलाए थे सारे ऐसे खसित सर्वानंद बोला कोरी संस्क्रत संस्क्रत बोलता गाँ बोलता गाँ और क्यों क्यों बता जिया और जितने सुरोता थी वो भी इस बात से इस ग्यान से सने पड़े थे कि पर अभी शुरो मैं इसके कोई माता पिता नहीं तो सभी ने उस संस्कृत के अधिक बोलने मातर से सर्वानन्द को जविज़ाई कर दिया और तालई बजाए दी उसकी मा बोलिए भई ठीक है मा आज़ी तो जीत गया बिदवान लिखः लेकि लिखवा होगा अब लिखवागे ले गया कि असर्वानन्द जीत गया कवीर साब आज़े की अंगुठा करवा लिया अन्गुठा उन्हे अपनी मा को जाके सुनाने लगा माता जी उसने जाते हर्मानली मेरेता है मा बोली बेटा सुना पड़के पड़के सुना लागया सास्तरान में सर्वानंद आर गया कबीर साब जीत गया उसकी मा बोली तु नु गदा मैं जीत काया तु आर काय रहा है ओ हो माता जी गल्त लिखा गया फिर जाता हूँ फिर गया दुबारा फिर लिखिलाया आके फिर सुनाया फिर यही लिखा पाया लिखवाया था यह कबीर जी आर गया सर्वानंद जीत गया मा के पास आवाय तो उर्टा लिखा पाया के कबीर साब जीत गया और सर्वानंद आर गया सचाई ती एई थी, वो फेर तीसरी बार फेर गया, परमात्मा से काज मेरे से गलती से लिखा गया, और मेरी माना मानती है, वो फेर लिखना पड़ा, लिख ले भाई, मता अशिक्सितो, उसने फेर लिख लिया, सवर्वारन जीत के अकबिर साब आर गया, अगुठा लगा ज तब तक यो का यो लिखा हुआ, वो ऐसे उस अक्सरों के अपर उसकी आख रुकिगी, वो देखता देखता रंदर को चलता चलता, मा के पास निकटाया, करना लगा, मा पड़ के सुनाओं, वो कर इतने में अक्सर चेंज होगे, ऐसा लिखागा, कबिर साब विजय हुए, स इस अस वेड़िजा है विदवान वँ लिघा था उसकी, माँ बोले बोलता है कि हुना विदवान भोल कि तरना के लख भोले उसकी, तो बैठ गहाक, है। JUक उनगे नगाड़कि बगवान आरे नालाइक, जो पहर पकिड़लिजा के अपल्यान हो वेटा, मैं तरक रोया कर् बगवन इसकी बुदी ब्रेश्टोरी यो अक्सर ग्यान कर पाक कर अंदा में अंदा ही यो मुख्या बना फरह है अंदे के अंदा में शेठ यूपन रहा है परदान और ब्रयान मर्टी होगी तेरी अब संस्कर्त में उसने पढ़ा वो सच्चा था तीछरे अक से तीछरे संक अक्पर माविशनों महिश का जनम मर्चू होता है ये नासवान है लेकिन अब इमान वस नहीं मानने था तब उसकी मा के पास ने वला मामन सरम आवे है आप ले चलो मैं ना मिलूँगा मेरा पीछा चुटवाओ मैं तो बहुत मैंने आखों देख लिया कि ये सचमुच कबी जी तो बोल रहे सही है तो सर्वानन उस एक नम्बर के विद्वान ने रा कभीर जी से उपदेश ले लिया तो सारे ब्राह्मन सर्वानन के विरो दी ओगे वनकली अब सर्वानन की बात ने कोई नहीं माने बिर्मा विश्नों महेश अविनासी नहीं उसका ड़े माने आले अपना ओरे विद्वान बगती कर और पीछा चड़ुआ वेटा फिर देखांगे आण देव टेमी नकलियान विदे तो वो समय अब आगया इन नकलियों को सीधा करने का बोलो सत्गुर्देव कीजए परमपिता परमात्मा पूर्ण ब्रम सर्वै सिर्ष्टी रचनहा पर कुल मालिक यह वो प्रमात्मा है जो बनारस में भारतवर्ष की पवित्र भूमी कासी सहर के अंदर सन तेरा सो अठाण में सम्विकर्मी सम्वच चौदा सो पच्पन जेश्ट सुधी पूर्ण मासी को एक लहर तारा नामक तलाब में एक कमल के फूल के उपर नवजाच्छी सुरूप धारन करके वो परमात्मा विराजमान हुए वो परमात्मा सतलोग से चल कर आए अपने निज सथान से अपने पुर्वे वचनों अनुसार एक नीरू नीमा नाम के जुलाहा पती पत्नी परमात्मा को अपने घर ले गए उनके कोई संतान नहीं थी उस जुलाहा घर में जुलाहा वरण में लिलावत वहाँ कारिये करने से वो परमात्मा जुलाहा कबीर नाम से परसिद हुए फिर वो परमात्मा एक विशेश कवी नाम से भी कवी उक्मा से भी सुसोबित हुए और वो परमात्मा स्वें परमात्मा भी है उस परमेश्वर ने हमें यहां आकर के क्या ग्यान दिया उनका इस लोक में आने का उदिश से क्या था उनका उदिश से था के वो हमें अपने निज घर के बारे में जहां से हम आए हैं वो जानकारी दें और उस जानकारी के बिना हम इस काल के अग्यान के आधार से हम अपना यही जीवन समझ सके हैं कि जनम हुआ फिर अपना जैसा प्रेतनवत बड़े हुए संसकार वस संतान हुई साधी हुई इनको परवर्ष इनकी परवर्ष कर दी फिर व्या साधी कर दी हमारी मर्टू हो जाए हमने इतना ही प्रोसीजर इस मनुस जीवन का सोच रखा था अब जब प्रमात्मा की रोसनी में तत्वग्यान के परकास में हमने देखा कि ये जो कुछ हो रहा ही है तो हमारी मजबूरी है हमारे पिछले कोई ऐसे संसकार उड़जे हुए हैं जिससे हमने ये समक्रिया करनी आवस्यक हैं लेकिन जो कारिये हमने करना चाहिए था मनुस जीमन से उसका तो हमें ज्यान भी नहीं वो प्रमात्मा ये ज्यान देने आये थे अब कई भक्त कहते हैं अन्दान विक्ती कहते हैं यदि कबीर जी बगवान थे और तो आप लोग इस एक इस ब्रमाट को काल की जेल बताते हो और यहां सब कर्मों के बंधन से ही आकर यहां बंधे हुए हैं इस काल की जेल में कर्म बंधन से तो कबीर प्रमात्मा यदि भगवान है तो उनको यहां आने की क्या हो सकता थी इस से सिद्ध है कि वो भी कोई करम के मार से ही यहां आए हैं वो भी बंधन में बंधे पुन्यात्मा यह अनाडी सोच होती है अध्यात्मिक ज्ञान से अप्रीचित विक्ती के अंदर ऐसे संकारूपी खर्पत्वार का उपत जाना कोई बड़ी बात नहीं एक चुटकला है छोटा सा एक जेल के अंदर एक कैदी वहां कैदियों की ड्रेस ऐसी होती थी शिर्पे टोपी और पजामा और कुर्ता तो एक दिन भारत के परधान मंत्री जी पंडी जवारलाल नेरूजी ने किसी जेल का निरक्षन करना था और कैदियों को स्टेंटू कर दिया की वाज़ परधान मंत्री आ रहे हैं पंड़े जवाला नेरुजी और सब को कहा भई अपना ठीक ठाक रहे यह हो सकता है मेर कर दें तो किसे की कैद को भी माफ कर सकते हैं तो सब की उत्सुकता थी भई पंड़े जवाला नेरुजी आवेंगे देखांगे उसको तो पंड़े जवाला नेरुजी और उनकी ड्रेस भी ऐसी थी जैसी कैदियों की थी शर्पेटव पी कुड़ता पजामा एक कैदी बोला वाई कुणसा है जवारला ने रूप नो बला वू आन लाग रहा बला अच्छा बला कदे कदे आम भी जवारला ने रूपन काय थे आड़े आन दे भाई ने वो जागा थोड़े दिन में ठीक यो भी अब उननों सोचा ये भी पकड़ के लाए है इस पुलिशाले रिसनाड़ा मारे दुरबंद करेंगे नो बला कदे कदे आम भी ने आये थे जो आला ने रूपन काय पराड़ा है इस पराड़ा पट्रा के बुन्डी बने इनसान के लिया यो भी सी दा हो जागा तो पुन्यात्माओं उनकी इतनी ही सोच थी कि इस कैद में कैदी ही आते हैं और पुलिस वाले ऐसे ही पकड़ कर लाते हैं यह छोड़ जाते हैं लेकिन वो राजा थे वो किसी अपराड़ के कारण उस जेल में नहीं गए थे ऐसे ही ये प्रमेश्वर कबीर जी हमें रहा देने के लिए इस काल की जेल में ऐसे ही आते हैं हमारे जैसे ही लगते हैं लेकिन ये होते हैं प्रमेश्वर ये हमें क्या बताते हैं आकर के प्रमात्मा बाई ओर बात तेरे काम ना आवे तु संतों सरन लागरे केशो वेग फलत में बंदे जाग जाग नर जाग रे जाग जाग नर जाग रे ओर बात तिरे काम ना आवे संतों सरण लाग रे केशो वेग फलत में बंदे जाग जाग नर जाग रे जाग जाग नर जाग रे भाई उठ सवेरे उका वर लिया के जाग या नर भाग रे उठ सवेरे हुका वर लिया के जाग या नर भाग रे राम बजाना सुकर्म की ना ये फुट्टे तेरे बागरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सर्न लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे इस तन सरायम जीव मुसाफिर करता रहे दमागरे तन सरायम जीव मुसाफिर करता रहे दमागरे रात बसेरा कर ले देरा चले सवेरा त्यागरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सर्न लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे उमदा चोला वेन अनमोला ये लगें दाग पैदागरे दो दिन की गुजिरान जिगत में जड़े बिराणी आगरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सर्न लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे बाई कोब दिकाँ चड़ी चड़ी चित पैदागरे तुम होया मनुस्त नागरे सूजय नहीं सजन सुक सागर बिना प्रेम बेरागरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सर्न लागरे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जागरे जाग जाग नर जागरे बाई अर सुम्रे सोहान से कहावे यो कामी कृदी कागरे अर सुम्रे सोहान से कवावे यो कामी कृदी कागरे बोरा ना बर में विसके बन में चल बेगंपुर बागरे और बात तिरे काम ना आवे संतों सरने लागरे के सोवे गफलत में बंद जाग जाग नर जागरे सब्द सेन सत गुरू की पछाइनी यो पाया अटल सुहागरे सब्द सेन सत गुरू की पछाइनी पाया अटल सुहागरे नता नंद महभूब गुमनी पर गटे पूरन बागरे पर गट्य पूरण बाग रे और बात तिरे काम ना आवे संतों सरने लाग रे के सोवे गफलत में बंदे जाग जाग नर जाग रे जाग जाग नर जाग रे अब क्या बताती हैं ये प्रमात्मा कबीर जी का सब्द है लेकिन नितानन जी ने उसी के अधार से इसको आगे अपने हिसाब से बना करके सुनाया गया हमने प्रमात्मा की महिमा को परखना है समझना है नितानन जी महाराज ये वैशनो परमपरा से संबंदित गुमानी दास्वंत के स्यस्थे इन महापुरसों ने अपनी साधना को जो विशनों की साधना करते थे उसी को बेगम पुर्मान कर किया बेगम जहां कोई गम ना हो जहां कोई दुख ना हो तो इनको इतना ही ग्यान था पुनात्माओं हमने केवल इसका समा उर्दपरद नहीं होना है कि नितानन जी भी ऐसी ही वानी बोलते थे क्योंकि कबीर पर्मेश्वर की वानी जो है दरिया है उस परमात्मा की वानी से ही अन्य पंथों ने भी अपनी अपनी दुकाने चला रखी है तो उस दरिया से जल भरकर सब ले आते हैं और आगे अपना उसको भी गंगाजल ही बोलते हैं लेकिन वो सीमित मात्रा का होता है पर्मेश्वर ने एक पता है कि इस तन सरा में कहते हैं मानले जाग एक तो जागना है जैसे किसे न उठा जिया उठले वाई सुवेरा हो गया यह दिन रात जो बनते हैं और उठ गया उठते हैं उठके का निभाग लिया ठाग है चलम हम न देख्या है हमारे रिष्टेदार और जैसे घरवाले जो उठका पिया करते हैं सुथ्त्या उठते हैं और ठाक है चलम और वहां पहुंसते हैं जहां पर आग सुरक्षी तरख रखी होती है और पी का उका एक दो कठाई फिर लगते हैं अपने काम पर ना किसे थी राम राम करनी ना नमस्ते मतलब मार ऐसी सथी देखी इस दासने अब वो देखता हूँ तो यह प्रमात्मा कित पैदा हो गे थे हे बगवन हम एक बार सत्संग करने चलेगे पलवल का नहां पलवल में हमारा एक सेवक है जो कमीशनर से रिटार होए है बगद गुलाब सेंग जी उन्होंने वहाँ सत्संग करवाए अपने भाई के यहां हम सुबह सेर सपटे गुमने के लिए जाते तो रास्ते में जीतने भी विक्ती मिल दे वह नहों करते राम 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 यानि कोई भी मिलता गुमने फरने वाला बुड़ा मिला चाहे जवान चाहे बालक राम राम भाई राम राम जी रतरा गजब हो और हम कित थे रो तक जला में राम राम तर दूर नहों करते नमस्ते और ठीक से नमस्ते नमस्त कारत होता है नहों करना नमन करना नीचे को गरदन करना जों करते नमस्ते ठीक है राम राम तर बहुत वारी गाया गरते तो अब उस सथिती से निकल कर अब कहां हम पहुँचे तो वहां क्या कर उसके विसे में बताया है परमेश्वर कभीर जीने के उट सवेर है ओ कवर लिया फिर केजा गैनर भागरे उठ दे फिर पाप सुरू कर दिये कोई राम बजाना कोई सुकरम की ना ये फूटे तेरे भागरे इस तन सराय में जीव मसाफिर करता रहे दमागरे इस तन रुपी सराय के अंदर ये जीव मसाफिर है ये कुस दिनों का मेमान इसमें आकर रुका हुआ है इसने जितना इसका किराया दे रखा तब तक ये कमरा इसके पास रहेगा जब वो किराया पूरा हो जाएगा तो तुरंत उसको छीन लिया जाएगा बाहर कर दिया जाएगा ये प्राणी इस सरीर रुपी सराय से धर्म साला से इस होटल से इस होटल में किस लिए आये थे दूर देश में इसलिए जाते हैं कि कुछ पैसे ले जाते हैं वो धन ले जाते हैं उससे आगे बिजनस करके धन बर्धी करके फिर वापिस लोटा दे तो यह स्वांस रूपी पूंजी हमें इस स्री रूपी सराय मिली है स्वांस रूपी पुंजी है मनुष श्रीर है इस स्वांस रूपी पुंजी से यानि मनुष जीवन से हमने सुब करम करके ये सोदा करना था बिजनिस करना था और दुगना तिगना चोगना बनाना था हम सत वक्ती ना करके अपने उस जैसे एक रेस्टोरेंट में गया कोई वक्ती एक लाख रुपया ले गया बिजनिस करने के लिए और बिजनिस किया नहीं व्यपार किया नहीं उसी मेंसे खा रहा है उसी मेंसे गुटी ला रहा है उसी मेंसे किराया दे रहा है और दूसरा वहां गया है उस लाख रुपे में से किराय भी दे रहा है और साथ में बिजनिस भी कर रहा है उसने तो दुगने दुगने चोगने करके पुझी लेकर वापस आ गया और जो बिजनिस नहीं कर रहा है उसने वो पुंजी खत्म कर दी जो धन लेकर गया था मूल धन तो वो भी वापस आ गया क्योंकि पैसा रहा नहीं दूसरा कमाई करके वापस आ गया तो ऐसे परमातमा हमें याद दिलाते हैं कि तुम यहां इस तन्षराय में जीव मुसाफिर और तुम अपनी अपनी सोच में अठकल अडाए बैठे हो करता रहे दमाग रहे करना था वो काम कर नहीं रहे एक भकत ने बताया कि मेरे मामा जी की तीन लड़कियों की साधी थी पांच लड़कियां थी उसके और मेरी मामी बहातनियोट का आवे थी रहो तक के स्टेशन उस पर बस टेंट पर खड़ी थी अब जिसके तीन लड़कियां का व्याह हो और दिन थोड़े रह रहे तो उसके जमाग की सुई तह मेरे खाल में 180 की सपीट तह चलती है ऐसे करूँगी ऐसे करूँगी वो इन लाना से है सोरी का फलाना चीज़े लाना है ऐसा करना है अर्नू करना है फलाना करना तो वो खड़ी खड़ी ऐसे अपना जमाग गुमा रही थी दूसरी एक गाड़ी से उतरी दूसरी गाड़ी में बैठने का इंसदार कर रही थी और पिछे से एक गाड़ी एक बस आई और उस बेन की छाती माला गिरुआ खड़ी सामने और बस आन लागरी उसने ये नहीं पता है बस तरी जान लेवा गिरुआ सोच री पता नहीं के के गूम री पता नहीं कहां तो पीछ से एक पिलर सा होता है पिलर और बस के बीच माकवा पेचे की आद गंटे तरफ का वही मर गी अब यहां बताते हैं परमात्मा और बात रहकामन आवतु संतों सरने लागरे और केस हुआ गफलत में बंदे जाग जाग मर जागरे इस तन सरा मैं जीव मुसाफर यू करता रहे दमागरे रात बसेरा कर ले डेरा तू चले सवेरा त्यागरे अब यह जीवन आपका एक रात्री है और जिस दनिया रात्री पूरी हो जागी सवेरा होगा तिरा तो यहां से तुझे खाली करना पड़ेगा यह इसराय खाली करनी पड़ेगी और ले जाएंगे यह हमके दूद पकड़ के पिर क्या बताते हैं उम्दा चॉला बना अनमॉला यह लगे दाग पै दाग रे यह दो दिन की गुजरान जगत में तुम अड़ जड़ें विरानी आगे रहे है अपने आत्मों यह बात विचार करन की है हमारे साथ कालने इतना जबरदस्ट दोखा कर रख्यार इतना प्रैसर बना रख्या हमारे उपर जीव पर इसको अधीक सोचन का समय भी नहीं देता है यह समय आपको यहां आकर प्रभू करपा से ही मिला है थोड़ा सा इस वे विचार कर सको सत्सिंग सुणने के बाद कुस ओमंग सी उठा है आत्मा तर्फ जाती है फिर वो अंगडाई लेती है होसले माती है उस उसकी वो भांग का नसा उतरता है प्रमात्मा कहते हैं कबीर ये माया अठ पती ये तर्गुन माया और सब गटान अडी किस-किस नह समझाओं या तकुव भांग भी तो ये भांग का नसा यहां एंटिवाटिक औस्दी यहां खिलाई जाती है प्रमात्मा के महिमा की इस से ये भांग उतर है फिर ये प्राणी प्रमात्मा की तरफ अपने आप सरकन लग जाता है जैसे बालक चलता है धिरे धिरे और ज़्यादा सत्सिंग सुनने के बाद फिर ये बच्चा मैचौर हो जाता है फिर आप पर दोड़ लगाता है तो पर्फम द्वीती ये बार तरती ये बार जो बच्चे आते हैं सत्सिंग सुनते हैं वो तो ऐसे आते हैं जैसे कौई ठाल्यात आगे बालक वैं आगらlastे छोटे छोटे कूई लेया चाल चाल सत्सिंग सुना आज़ा आज़ा जा लगा उसनो बलाकर पिर आजा गाड़ी जा है बेठ ले कुछ दिन तरह नहीं उल्याओंगे फिर वो शिगान को समझ कर फिर किसी गाड़ी की या किसी के नुत्य की बाट ना देखा आप बाग लेगा सुच्छन सुनने के लिए तो क्या बताते हैं उमदा चोला बना अनमोला लगें दाग पै दाग रे या दो दिन की गुजरान जगत में जड़ें बिरानी आग रे कुबद कांचली चड़री चित पै तू होरें मनुस्ते नाग रे और सुच जे नहीं सजन सुख सागर बिना प्रेम बैरा ग रे हर सुम्रे सोहंस कहावे और ये कमी क्रोजी कागरे बहुराना भरमे इस विसके बनमे चल बेगम पुरुबागरे अब हर सुम्रे सोहंस कहावे पहले कोई चोरी करता था चोर कहलाता था अब चोरी छोड़ कर बक्ती करने लग गया तो आद भगत जी कहते हैं उसको कोई डाके मारता था डाकू कहलाता था और सादनाव वो बुराई ट्याक दी बक्ती कर रहा है तो आद भगत जी कहलाता है तो हर सुम्रे सो हन्स कहाव है ये कामी क्रोधी कागरे और भोरा ना भर में विसके बन में चल वेगंपुर वागरे सब्द सेन सत्गुरू की पिछानी और पाया अटल सुहागरे सब्द सेन सेन माने संकेत जैसे किसी विशेस आपत्ती में आप हैं और वहाँ आपका साथी आजाता है उसको इसारा करते हैं कि आखों से इसारा करते हैं वैसे जरासा इसको सैन बोलते हैं इसको संकेत बोलते हैं यानि ज्यादा कहने की वजाए संकेत ही समझो अब क्या करना चारे हैं कि जो पुन्यात्मा हैं पिछले जनम के संसकारी हान से हैं वो तो ये विचार सुनते ही तुरंद फड़क के जाग जाते हैं जैसे को गैर इंडियन से जागा उठका है और एकदम सुपना सा टूटा है और जो पिछले संसकार जिसके अच्छे हैं नहीं उस विक्ति के सत्संग के वचनों का असर देर से होता है बहुत देर से होता है दो परकार से मानौ स्रीर पराप्त होता है एक तो उन पुन्यात्माओं को मानौ स्रीर पराप्त होता है जो पिछले जनम में भी मानौ थे और कोई बगती साधना उसने किसी संत के साथ लग के कोई सत्साधना की है उसके अनुसार उसके परतिफल में उसको लगातार मानौ स मानों सरीर मिलते हुए आ रहे हैं। यानि पिछले पुनों के आधार से मानों शरीर कंटीनियूस इनको मिलते आ रहे हैं। लगातार, तो उनके जल्दी असर होता है। वो सैन समझ जाते हैं, संकेत समझ जाते हैं। एक के चोट सिधारिया जिन मिलन दाचा एक के चोट सिधारिया एक के चोट से वो सिधे हो जाते हैं समझ जाते हैं जिनको प्रमात्मा से मिलने की इच्छा है चाहा है उमंग है दो प्रकार से मानुष श्री प्राप्त होता है एक तो वो पुन्यात्मा जो पिछले संस्कार पुन्र संस्कारों से लगातार मनुस जीवन प्राप्त करते ही आ रहे है और दूसरा ऐसा होता है विद्धान है प्रभू का कभीर प्रमात्मा ने विद्धान बना के शकाल को दे दिया के 84 लाख योनियों के सरीरों में कष्ट भोगने के उपरांथ एक टरन्वाइज मानो सरीर अवस्य जीव को दिया जाएगा और दूसरा इस काल की एक विवस्था भी है बस्दू मजबूरी होगी के प्रमात्मा ने इसको इसके अपरहद का दंड दिया के एक लाख मानो सरी धारी प्राणी तो नित आहर करेगा और सवा लाख उत्पन करेगा अब कुछ बोली आत्मा ये कहती हैं कि कवीर वगवान तो प्रम्पिता हैं दयालू हैं उन्होंने इसको सराप क्यों दे दिया ये सराप समझो चाहे हमारे लिए एक उपहार समझो यदि परमात्मा इसको ये सराप ना देता तो एक लाख मानो सरी धारी प्राणी खावगा तो ये मनुस जीवन कभी नहीं देता अपने को इसको पता है कि मनुस जीवन में ये परमात्मा को पैचान लेगा और उसके बाद भी कितना खाड़ा कर रख्या हमारे जी ने इसने निरे नकली संट वेज के जुठी कानी कथा हमारे हर्दय में पेच करवा दी परमात्मा से कोसो दूर करवा दिया ये भी के गाहट गाल रखी है अब ही कोई कसर ने छोट रखी इसने में मूरक बनाने में वो तो परमात्मा आते हैं अपने प्यारी आत्माओं को क्योंकि हमारे पिता हöady है और अपने को कहते हैं नेगता है दुनिया मरब त्यरी पर अपने का दुख होंसा है दुनिया बेसे एक मरों पर अपना मरा जब उसका दर्दोया करें तो हम अमारे पिता कबीर जी है और उस कबीर जी को हमारा दुख है इनके कोई दुख ना है ना इस काल का आसुआंदे ना बिर माविश्णो महिश का आसुआंदे हमारे कबीर बगवान का आसुआते हैं क्योंकि हम उसकी आत्मा है अब जैसे कोई किसे की बेटी दुखी होए पता लगए माज़ पिता ने उन से जुड़ी हुई अंस है वो या बेटा कहीं कस्ट में है तो माबाप ने नीद नी आवे सारी रात उनका बेटे नी लगी रहती है वो रोटे रहती है तो ऐसे ही हम परमात्मा कबीर जी की संतान है चै अज गदा बना रहा है शकालना हमें चै गदी बना रहा है चै कुट्ता चै सूर और चै राजा बना रहा है चै मादेव बना रहा है अच्छे ब्रमा विश्णों में ही सबना रखा है आम उस्क्रम कबीर परमात्मा की आत्मा है एक समय काग भुसंड और गरुड जी का आपस में समवाद हुआ गरुड जी ने पूछा काग भुसंड जी से केहे देवता आपके पास मैं आता हूँ मुझे परम सांतीशी मिलती है और आपके चेरे की रौनक आपके स्रीर का जो तेज है इतना अच्छा है मैं देखता ही रह जाता हूँ यो कैसे दाव लगया तिरा मैं पूछना चाहता हूँ कि आपके ऊपर कैसे करपा हुई प्रमात्मा की जो आपको ऐसी सादना भगती मिली जिससे आप कितने जो है न देवपद को प्राप्ट की हुए हो कितने अच्छे लग रहे हो आप गरुड जी बता रहे हैं गरुड जी को काग भुशन्ड जी बता रहे हैं क्या बताते हैं कि एक बार मैं एक बार मुझे मानुस जीवन प्राप्ट था मेरे माता पिता थे भाई बेहन थे अचानक एक दुर्भिक्स गिरा अकाल गिर गया वर्सा नहीं हुई और इतना बैंकर अकाल गिर गया कि इनसान को इनसान खाने लगया पत्ते पत्ते तोड के खा लिए गास फूस भी नहीं बचा मेरे माता पिता भी तरफते हुए भूक के मारे स्रीर छोड़ गे मैं 20 वरस की आयू थी मेरी मैं जवान था भूक प्यास को सेन कर गया मेरे माता पिता वरद थे वीक थे कमजोर थे बाही बेहन छोटे थे वो भी मेरी आँखों के सामने दम तोड़ गे भूक के कारणे तो एकदम मैं वहाँ से चलके अवंत का नगरी में पहुँच गया है वहाँ अकाल नहीं था वहाँ अन पेट बर खाया और मन में ऐसी गरना होगी संसारते हैं कि कल मेरे माता पिता का बरा पुरा प्रिवार था आज ये कैसे विनास हो गया कि जीवन है संसार का तो काग बुशन जी बता रहे हैं कि पहले मेरे असंखों मन उस जनम हो लिये थे मने कभी बगती नहीं की थी और इस कारण से मैंने रोटी के आहर के लिए अपने गुजारे के लिए एक आवाज सुनाई दी एक मंदिर में एक पंड़त जी कथा करे था शिव जी के मंदिर में मैं वहाँ चला गया सभी सरोता उठकर चले गए मैं वहीं बैठा रहा ब्रामन बड़ा द्यालू था उसने कहा बेटा कौन है आप कहां से आए हो क्या आपका यहां घर नहीं है फिर कागमुसंद कहता है गरुड़ जी मैंने सब कहनी उस ब्रामन के सामने अपनी आत्म कथा बताई वो ब्रामन भी रोने लग गया आँखों में आशु आगे कहा बेटा इस अंसार में ऐसा ही है यह दुख सुक लगे हुए है आप चिंता मत करो आप मेरे पास रहो इस मंदिर में रहो यह भगती करो बेटा नाम ले ले बेटा बगवान की भगती बिना गुजारा नहीं है कहता है कि छै महीने तक वो महापुरुस अपने मुझे अपने वहाँ रख़ए और सारा मेरा गुजारा दे रहा पैसे रोटी टूका सारा मुझे करवारा और नियों के वेटा नाम ले ले बगती कर ले पर मेरा जू नहीं रह गए मेरी इच्छा एडाब बढ़े तुलसी पिछले पाप ते हरी चर्चा ना भावे और जैसे जवर के बेगते हैं भाई भूख बिदा हो जावे जैसे किसी को जवर आ जाता है मुलेरिया हो गया और उसको फिर नहीं तर रोटी स्वादिश्ट लगती है ना सेब संत्रे ना कजू किसमे से उसको वो कड़वी लगती है कती कड़वी कुनीन की तरह नीम की तरह अब ने तो रोटी कड़वी ना वो मनुखा दाख कड़वी अब उस बुखार ने उसके स्रीर की वरस्था ऐसी बदल दी कि वो स्वादिश्ट वस्थू भी उसको कड़वी लग रही है अब उसका इलाज क्या है कि वो मिठी लगे अब उसके लिए कड़वी ही दवाई यानि कुनीन खलानी पड़ेगी चाहे वो राजी रहे रूची कर खावे चाहे रूची से खावे तो वो जबरदस्ती वो कुनीन की फांकी मरवानी पड़े और फिर धीरे धीरे बुखार उतर जाता है फिर वही जो कड़वी लगती थी वो रोटियां वो स्वादिश्ट लगने लग जाती है और एक सथी थी ऐसे आजाती है कि लुखी सुखी रोटी भी इतना स्वश्ट हो जाता है वो लुखी सुखी रोटी भी बिने सब्जी के खाजा जाजा जोर की वुख लग रही हो यानि सुवह से ना खाई होता है तो कहने का भाव ये है कि जैसे जिसके जितने पाप अधिक है उस प्राणी को ये राम नाम की मनुखा दाख अब उसने वो तो अच्छी लगें लेकिन राम नाम की अकथा कुनीन से भी कड़वी लगती है उसका इलाज क्या है कि उसको भी अच्छी लगे ये स्वादिष्ट वस्टू स्वादिष्ट लगे उसका एक ही ट्रीटमेंट है कि उसने स्वादिष्ट सुनने चाहिए चाहे उसको कड़वी लगें चाहे अच्छे लगें जैसे कुनीन खानी होती है न वो फाक के मारने पड़ते हैं जब अब इस से कड़वी लगें तो उसी से वो फिर सवस्थ्थ होगा तो प्रमात्मा की कथा दोनों काम करती है एंटी वाइटी की भी और आहार का भी तो काग मुशंड कहता है के छे मेने मैंने गुस की पंड़त जी की संगत करी पर मन मैं नहीं आया नाम ले लिए नाम नट्या और जाओं कहां टूक मिले नहीं किता है थोड़ी बहुत सफाई करूं मंदर की और अपना हुआ अब कथा करते रहे मैं बैठा रहूँ वो कथा कर जया लसरोता सुन के चले जा मैं परसाद बाट जो लेकिन परमात्मा ने बताया है कि ऐसे ही दीरे दीरे वो कुनीन ट्रीटमेंट लंबा चले गया उसका छे मेने के बाद बसके मनमाईक नाम ले जूँ थोड़ा सा नरम हुआ आखों में पानी आया नितन्यों कहता है मेरे सारे बाईबान भी मरगे बरिया ख्यामा सूनी आई यानि दिल इतना कटर हो गया अंदर इतना रोज पैदा हो गया बगवान के परती क्यांगा बगवान है यो जब सारा कुन बामार दिया यानि इस तरह की भावना मेरे अंदर आई और फिर वो छे महने प्रेरना चेतावनी सुनके फिर नाम ले लिया अब दे काल का जाला पहले तो पराणी नाम लेकर आजी नी और वो एक संत मिल जावा है डंका फिर इसमें कुछ दिनों के बाद फिर अभी मान का एक और अंकुर फूट आवा है अब क्या हुआ कि कुछ दिन के बाद उस का गुरुषन बता रहा है कि मैंने वो कथा जो गुरुजी सुनाया करते है वह सारी याद कर ली गुरुजी भुड़े होगे उनके आवाज में भी कशक ना रही और मैं युवा था 21 साल का हो गया और मैंने वो कथा सुनानी शुरू कर दी इन अबसेंस ओफ गुरुजी गुरुजी अपने घर चले जाते पाथ से शुरूता आ जाते बैठ जाते तो मैं कथा करन लाग जाता अब शुरूता हों को मेरी सुरिली आवाज और ज़्यादा पसंदाने लगी मुझे कहने लगे कि तो आप तो गुरुजी से भी अच्छी कथा सुनाते हो वो हो आप तो महराज जी गुरुजी से भी बहुत अच्छी आपकी आवाज है तो वो इन जैक्शन मेरा लागे पंप मार दिये मैं फूली गया तो में जी खी आपकी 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 doubt क्राइडी की अच्छी आपकी मार दोख खित तेंटर दियेufजी की आपकी अच्छी मैं जी अच्छी झाल झाल